कि ये 16 तारीक को देश के नेता राहूल गांदी जी अपनी भारत मुख जोड़ोई नियाय यातरा के जो अभी अंतिम चरण में है तो वो स्पेशली खास करके मुम्रा वासियों को मिलणे के लिए जो उंके प्रोग्राम में नहीं था उनको request करने के बाद उन्हेंने कहा ठीक है चलो मुम्रा आते हैं तो Y junction पे आके Y junction के सीधा निकलके मुम्रा station से सीधा निकलके फिर वो कलवा चली जाएंगे तो कलवार मुम्रा वो लोगों को मिलने आ रहा है है ये नफरत के बाजार में जो उनकी मोहबबत की दुकान उन्होंने खोली है देश में बढ़ती हुई नफरत देष में बढ़ती हुई विध्वेश की राजनीती ज Daar दिश को कोई आगे नहीं लेके जा रही है हाला कि सालो पीछे डाले हैं, हम सभी को जो उनके खयालत है उसके बारे में सूचना चाहिए, यह देश से बड़ा कोई नहीं है, उनके उस एक वाक्य जो हुँआ है, एक सेंटेंस जो है, जो लब्ज में हो कहते है कि किसी पार्टी का जिंडा मैं नहीं लेके चलूंगा, मैं चलूंगा देश का तिरंगा लेके वो तिरंगा जो भारत के आजादी का निशान है, वो बचाना है, देश का सभीधान बचाना है, देश की धर्मनिरपेक्षता बचानी है, और देश में का शोशन बचाना है, अज मनुपूर में आत्याचार होके देड़ साल होने क्या है, पर सत्ता जी के बारे में कितना प्यार है, अब अपने वाई जंक्षन से वो अपनी यात्रा शुरू करेंगे, तो पार्टी के हमारे कार्य करता तो जोड़ी जाएंगे, लेकिन जब एक आदमी बोलता हो कि मैं सियासत करने के लिए यात्रा नहीं निकाल रहा हूं, इस देश को जोडन कि अबादित रहनी चाहिए, बचनी चाहिए, वो सब लोगों से मैं कहता हूं, पार्टी छोड़ दो, आप कौन से पार्टी के हो, क्या हो, लेकिन आम देश बचाना चाहते हो, तिरंगी की इगजत करना चाहते हो, सभीधान बचाना चाहते हो, तो आपको इस यात्रा में शामिल होना चाहिए, और मुझे लगता है कि मुम्रा में सो प्रतिशत लोग वो है, जो चाहते हैं कि सभीधान बचना चाहिए, देश एक आजाद माहूल में आना चाहिए, और देश का लोगतंत्र बचना चाहिए, हमने वो ही बोला है ना, कि नफरत के बाजार में मुहब बाट रहा है, बेचनी रहा है, बाट रहा है